How are you, कैसे हैं आप लोग? आपका स्वागत है हमारे YouTube channel NU civil services पर। दोस्तों, आपको जैसा पता ही है, 5 दिसंबर आर ओ ए आर ओ के एग्ज़ाम की डेट है। ज़्यादा समय नहीं बचा हुआ है, 28 दिन बाकी है। तो दोस्तों, आखिरी दिनों में जबकि बहुत कम टाइम बचा हुआ है, तो ऐसे टाइम में क्या करना चाहिए? घटना चक्र पढ़ना चाहिए, नहीं पढ़ना चाहिए, रिवीजन पे ज़्यादा फोकस करना चाहिए या क्वेश्चन सॉल्व करना चाहिए, यही सब कुछ बातें दोस्तों कमेंट में लोग पूछ रहे थे कि आखिरी दिनों में क्या रणनीति होनी चाहिए, तो उसी के ऊपर हमने कहा सोचा एक वीडियो बना देते हैं। दोस्तों, अगर पहली बार चैनल विजिट कर रहे हैं तो चैनल को इसलिए सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको इस तरह की नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलता रहे। और दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। दोस्तों चलिए बात करते हैं अब, क्योंकि आज है आप 7 तारीख है, 28 दिन टोटली आज से बचे हुए हैं। UPPSC RO ARO का एग्ज़ाम की डेट जो है 5 दिसंबर को है। जो पहले थी वो टल गया था, अब 5 दिसंबर को है और ये हो ही जाए, 5 दिसंबर को एग्ज़ाम होना निश्चित है। इसके पहले दोस्तों, अभी आप इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जिन्होंने पीसीएस का एग्ज़ाम दिया था उसका पैटर्न अगर आप देखेंगे तो उसमें क्वेश्चन की अगर बात करते हैं तो जीएस तो एज़ यूजुअल वैसे ही आया था जैसे पहले आते रहे हैं, लेकिन इस बार करंट अफेयर का पोर्शन जो है दोस्तों काफ़ी ज़्यादा था। करंट अफेयर का पोर्शन दो, दोस्तों इस बार अगर आप बात करते हैं तो ज़्यादातर जो उसमें पूछे गए थे वो योजना स्कीम से पूछे गए थे। साथ ही साथ इंटरनेशनल इश्यूज़, नेशनल इश्यूज़, ये सब तो हमेशा रहते हैं। और यूपी क्वेश्चन दोस्तों इस बार कुछ क्वेश्चन यूपी से पूछा गया था। तो अगर हम दोस्तों आर ओ ए आर ओ की बात की जाए तो आप ये सोच सकते हैं कि एक माइंडसेट क्या हो सकता है एग्जामिनर का, क्योंकि यूपीपीएससी ही ये एग्ज़ाम कंडक्ट करवा रहा है आर ओ ए आर ओ का। तो मेरे ख्याल से उन लोगों का माइंडसेट जो चेंज हो रहा है कहीं ना कहीं इस पर प्रभाव डालेगा। तो दोस्तों, अगर आप सोच रहे हैं कि जीएस की तैयारी कर लें, 28 दिन बाकी है पूरी तरीके से, तो उससे काम नहीं चलने वाला दोस्तों। सिर्फ जीएस की तैयारी करके 140 नंबर में आपको एटलीस्ट 90 नंबर का टारगेट करना पड़ेगा, 90 क्वेश्चन का, क्योंकि 90 क्वेश्चन इधर करेंगे और फिर आप हिंदी में कम से कम अगर आप 60 में 40, 45, 50 तक पहुंचते हैं या 50 प्लस पहुंचते हैं, 50 प्लस पहुंचते हैं, तब मिला के दोस्तों दोनों मिला के आपका 130 प्लस क्वेश्चन सही होगा। और क्योंकि दोस्तों 122 कट ऑफ जो गया था वो 2017 का जो आर ओ का एग्ज़ाम, एग्ज़ाम हुआ था उसका जो कट ऑफ आया था वो गया था। 2016 का जो एग्ज़ाम अभी पिछले साल हुआ था तो दोस्तों कंफर्म नहीं है उसमें कि कितना कट ऑफ गया था, लेकिन लोगों ने बताया कि उसमें 128 से ऊपर ही गया है, मतलब 128, कोई 127 बता रहा है, 125 से ऊपर ही गया है दोस्तों। एग्जैक्टली अभी ऑफिशियल आया नहीं है, तो इस चीज़ को ध्यान रखते हुए 130 प्लस आपका टारगेट होना चाहिए। तो दोस्तों 28 दिन बाकी हैं, तो अभी आपको क्या करना पड़ेगा या क्या करना चाहिए स्पेशली।
तो अभी दोस्तों आपका फोकस सिर्फ और सिर्फ दो चीज़ों पे ज़्यादा होना चाहिए, क्योंकि अगर ये दोनों पोर्शन अगर आपका सही हो गया तो जीएस में अगर मान लीजिए कम भी ले आते हैं, मान लीजिए साठ, पैंसठ, सत्तर, पचहत्तर, अस्सी तक भी पहुंच जाते हैं, तो उधर वो बैलेंस कर लेगा। बैलेंस करने का सिर्फ एक ही ऑप्शन है, हिंदी। दोस्तों सामान्य हिंदी इस समय आपको ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा। जो छः टॉपिक हैं, छः टॉपिक में दोस्तों आपको पता ही है, सबसे पहले आपका तत्सम तद्भव, दूसरा विशेष विशेषण, तीसरा आपका पर्यायवाची शब्द, चौथा शुद्ध वर्तनी जो वाक्य शब्द होते हैं वो, पांचवा आपका दोस्तों आपका उसमें पांचवा दोस्तों आपका हो गया अ, अनेक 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 शब्दों का एक शब्द जो होता है, ठीक है, अनेक वाक्यों का एक शब्द। और दोस्तों एक जो आपका उसमें बचता है एक पोर्शन, उसमें आपका हो गया शब्द और विलोम। आपकी कोशिश यही होनी चाहिए दोस्तों कि आपको छः टॉपिक कम से कम तैयार कर लीजिए अच्छे तरीके से। तो अभी क्या करना है दोस्तों, फोकस क्या क्या होना चाहिए, आप अभी से कम से कम दो घंटे आपको हिंदी को देने पड़ेंगे। उस पर क्या करना है कि आप सबसे पहले जो टॉपिक वाइज, एक पहला टॉपिक, दूसरा टॉपिक, तीसरा टॉपिक, कोशिश करिए कि वो टॉपिक आप कंप्लीट कर लीजिए। मान लीजिए आज आपने तत्सम तद्भव का टॉपिक कंप्लीट किया, कंप्लीट मतलब जैसे आज हो गया दो दिन में, परसों तीन दिन में, तीन चार दिन में आपने उसको एक टॉपिक कंप्लीट कर लिया, ठीक है। तो दोस्तों क्या करना है, जब भी आपका एक टॉपिक पूरा हो, ठीक है, तो उसी से रिलेटेड आपको जो है क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। जैसे हम कह रहे हैं कि जैसे आपने आज पर्यायवाची शब्द पढ़े या तत्सम तद्भव पढ़े या विलोम शब्द पढ़े, तो दोस्तों ये जो पोर्शन है इसमें जो प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन आए हुए हैं उसको आप सॉल्व करिए। स्पेशली जो U P P S C question बनाया हुआ है, जैसे जी आई सी का जो हो गया या पी सी एस में या फिर आपके आर ओ ए आर ओ का ही जो क्वेश्चन है उसी को सॉल्व करिए, ठीक है। फोकस आपको ये करना है कि छः टॉपिक आपके हाथ में हो। ये छः टॉपिक में दोस्तों तत्सम तद्भव में कम से कम दस में सात क्वेश्चन तो आप कर ही सकते हैं, विलोम दस में सात छः, क्योंकि विलोम आप बहुत पहले से पढ़ते आ रहे हैं। पर्यायवाची शब्द, ठीक है, बहुत सारे शब्द होते हैं, पर्यायवाची होते हैं, समानार्थी होते हैं। दोस्तों एक चीज़ याद रखिएगा कि दोस्तों अगर शब्द विलोम पूछा हुआ है तो जो शब्द संज्ञा है तो संज्ञा ही विलोम होगा, सर्वनाम और सर्वनाम ही विलोम होगा। तो आपको ये जो टॉपिक है दोस्तों इसके ऊपर आप धीरे धीरे दो तीन दिन में एक एक टॉपिक कंप्लीट करिए और उस पर क्वेश्चन सॉल्व करिए। हिंदी पर ज़्यादा फोकस करिए, क्योंकि लास्ट टाइम में दोस्तों क्या होता है, अगर हिंदी आपका सही हो गया, मान लीजिए साठ, साठ क्वेश्चन है, साठ क्वेश्चन में अगर आपने मान लीजिए पचपन आपका सही हो जाता है, ठीक है, पचास सही हो जाता है, तो उधर आपका अस्सी उससे भी होता है, ठीक है, तो अस्सी पचहत्तर भी सही होता है जीएस में, तो आपका कट ऑफ क्लियर हो जाएगा।
हिंदी पे फोकस ज़्यादा करिए। साथ ही साथ जीएस में अगर हम बात करते हैं दोस्तों, इस तरह में जीएस की कोई नई बुक, कई नई किताब मत उठाइए। नई बुक इस समय don't open new book right now, इस समय कोई नई बुक मत खोलिए, उससे कोई फ़ायदा होने वाला नहीं है। अगर आप करना ही चाहते हैं तो इस समय प्रीवियस ईयर के पेपर सॉल्व करिए जीएस के। और जीएस में दोस्तों स्पेशली आप हिस्ट्री पर ज़्यादा फोकस करिए। हिस्ट्री पे दोस्तों मॉडर्न हिस्ट्री पर ज़्यादा, क्योंकि मॉडर्न हिस्ट्री करीब बारह क्वेश्चन आए थे पिछली बार दो हज़ार सत्रह में, सोलह में भी इतना ही आया था, ठीक है। उसके साथ ही साथ एंशिएंट भी देख सकते हैं, मीडियल भी देख सकते हैं, लेकिन मॉडर्न हिस्ट्री से क्वेश्चन ज़्यादा आए थे। कुछ टॉपिक, कुछ पोर्शन ऐसे दोस्तों जिस पे आपको क्वेश्चंस ईजी भी आएंगे और ज़्यादा क्वेश्चन आएंगे, जैसे पॉलिटी हो गया, पॉलिटी फोकस कर लीजिए। मान लीजिए आपका घटना, आपके पास घटना चक्र है तो घटना चक्र को सॉल्व कर लीजिए। आपके बायोलॉजी, साइंस, साइंस में स्पेशली बायोलॉजी, बायोलॉजी भी दोस्तों पकड़ बना लीजिए इस समय। बायोलॉजी जो आप पढ़े हुए हैं उसी को रिवाइज़ कर लीजिए, क्वेश्चन सॉल्व करिए। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों इस समय इन्वायरमेंट तो ठीक है पढ़ना ही है, इन्वायरमेंट की पतली सी किताब आती है घटना चक्र की, उसको आप सॉल्व कर लीजिए, प्रीवियस ईयर के पेपर है। उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों करंट अफेयर, क्योंकि दृष्टि का जो करंट अफेयर दोस्तों वो आ चुका था पीसीएस के पंद्रह बीस दिन पहले, आप उसी को रिवाइज़ कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा रिवाइज़ करिए। अगर दो घंटे आप हिंदी को दे रहे हैं तो दो घंटे कम से कम डेढ़ घंटे आप करंट अफेयर को दीजिए। हिंदी और करंट अफेयर को अपने हाथ में पकड़ में रख लीजिए, अपने समझ लीजिए कि ये क्वेश्चन अगर आए तो गलत ना हो कम से कम। बाकी आप जीएस के पोर्शन है उसको आप फोकस करिए, देखते रहिए, ठीक है। आपको ज़्यादातर दोस्तों, ज़्यादातर आपको जो कवर करना है, जो मेन मेन पोर्शन है, जैसे पॉलिटी हो गया, संविधान जो आपके हैं, ठीक है, राज्य व्यवस्था, उसके अंदर कुछ आर्टिकल्स होते हैं। स्पेशली दोस्तों पॉलिटी में आप कुछ टॉपिक को देखिएगा, फोकस करिएगा, जैसे फंडामेंटल राइट्स, डीपीएसपीज, ठीक है, आपके जो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़ हैं, नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़ हैं, इस पर फोकस करिएगा। मॉडर्न हिस्ट्री में दोस्तों इंडियन नेशनल मूवमेंट से फोकस करिएगा, ठीक है। ऐसे इन्वायरमेंट पे दोस्तों जितनी भी कन्वेंशंस हुए हैं उसको देख लीजिएगा। करंट अफेयर आपको देखना ही देखना है। तो दोस्तों इस तरीके से आप अगर फोकस करते हैं और हिंदी को लेकर चलते हैं तो ज़रूर आपका प्री क्वालिफाई हो जाएगा। तो ऑल the best. और एक दो दिन में हम दोस्तों एक डिटेल स्ट्रेटजी लेके आएंगे और उसके ऊपर हम बात करेंगे, ठीक है दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जाकर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। Thank you दोस्तों।